जी तो ये व्लॉग का पार्ट टू है पहले मैंने आप लोग को मनारा पुदा भी दिखाया उसके साथ ही बिल्कुल ये एक कल्चरल हेरिटेज विलिज है एंट्री इस अबसूटली फ्री और मैंने जो फोटो देखी है उसमें तो बहुत प्यारी लगी है तो चलते हैं इसक है ये बहुत अच्छा सिटिंग एरिया है एमिरेट्स हेरिटेज कलब ये जी इदर का जहन में रखिएगा कि ऐसी चीज़ें अलाव नहीं है इसके एंट्रम्स है ये इन्होंने हिस्टिरिकल आर्केव के नाम से एक रूम डेडिकेट किया हुआ है उसके जितनी में हिस्ट्री है वह आप लोगों को नजर आएगी जैसे ये लेट शेख जाहिबन सुल्तान जो थे ये लोगों से मिल रहे हैं और ये चेक करें माशा आलला बहुत अच्छा है प्लीज टच्छ थे स्क्रीन टो ब्राउज फोटो अभी ये बंद है ये इनका मशाला कल्चर है जी ये अपने आर्टिफेक्ट्स और कल्चर को प्रमोट करते हुए ये इस पूरी जो विलिज है है एरिटेज विलिज उसका मॉडल है जो जो आए इतरा चलते हैं एजी फॉर्टी दर्म के ड्रेस्स भी महजूद है डिफ्रेंट करंशी बने रहे हैं लिखा हुआ है यहां पर काफी फॉलनर्स आते हैं ये अर्बी ड्रेस तबूक कंदूरा कि आची से अर्फाने बने विलिफ आसरो है थॉर्टी त्ढूरा क्राइब काधी आइक को घॉप है एफलो आए उसका टो आए क्को आए जढया सब्सक्राइब है लमस्थीदा है ये मचन्मस्थीदा इसकी भी आप रूफ देखें, ओल्ड स्टाइल की बनी होई है यह बड़ी ब्यारी सीन ने एंटर्स बनाई हुई है, एक एरिया की यहां पर होस्राइट का है, बचों के लिए है, वो कैमल राइट भी अवेलिबल है यह पार्मर के लिए है, यह जीनों ने एक टिपिकल जो घर होता है, होता था अर्मियों का, उसका एक यहां से आप लोगों को आइडिया होगा, यह बड़ी खजूर की पतों के फैंस बनाई हुई है, और यह देखें, यह बैठने की जगह है, मुझे थोड़ा साथ चलने में हो रही है, नीचे रेट बहुत सॉफ्ट है, यह एक छोटा सा इनने बनाई वे रूम, यह जी, घर का मनज़र, यह मजलीस है, वो आगे सोने की जगह है, यह आगेस शायद कीचनो, वसी तरह कही है, लाल टैन, और आप यह देखें, यह देखें, खुजूर का इस्तमाल किया गया, और यह देखें, बिलकुल उसी तरीका से उन्हों ने बनाया है, कि जिस तरह से एक एक्ट्वल में था, रहते हैं जिए भी भी लोग सहराओं में, इस तरीका से, इधर से निकल के, अब हम इस तरह आते हैं, वो कुछ इंफरमेशन वहाँ पूट की यह जाकर देखते हैं, बहुत ज्याता सॉफ्ट सेंड यह, इसको कहते हैं बैतल हसा, यह पहाड़ों पे रहने वाले लोग पत्रों से घर बनाते हैं, इसके बार में कहते हैं, कि यह सल्दियों में गरम और गर्मियों में ठंडा, रखने में मदद देता है, यह इ इस तरीके से जी दिवार बनाई जाती है, और यह उन्हें लिखा है कि खजूर की शाखें इस्तमाल करके तो बनाया जाता है, गर्मियों में ठंडा और सर्दियों में गरम, गुड यार, आके चलते हैं, जी तो यह एक और तरह का घर है, बैतल, यह नूबी कहते हैं इसको, और यह बक्रियों और भेड़ों के जो बाल होते हैं, उनक से बनता है यह कपड़ा, यह, अंदर से देखें, यह जो वाम एरिया होता है, उसके लिए होता है, और साउथ की तरफ वो कहते हैं कि यह वला कपड़ा इस्तमाल होता है, मतब बाकी देखें, यह इस तरीके से हैं बट साउथ वाली साइड है, वो यह डिफरेंट कपड़ा है, इस्तमाल होगा, यह पानी रखने की जगह, संदूग, वो बिस्तरे, तो क्या ही साधर लाइफ, यह जी बैतल इवानी अब आगया है, आप लोग इस तरीके से घार है, और यह देखें जी, यह जी तरीके से वो लोग रहा करते हैं, अच्छा जो मेरे बीच्छी आप तो देख रहे हैं, इसको कहते हैं, बैतल हदीरा, यह मजलिस टाइप, ओपन, मतबिदर, चारो तरफ लोग बैठ जाए करते थे, यह देखें, बरतन है, इस्तमाल होते थे चाय बनाने के लिए, यह काफी बनाने के लिए, मजलिस देखें, जी ऐसी होती थी, पहले, यह जी दुबारा, उनी कल्चर के मताबिक, जो मैंने आपको पहले बताया, कि जो बकरी और भेड के, बालों से बनाया गया कपड़ा, उसी का ही है, सारा, यह भी मजलिस है, जी, वो ओतरा की है, यह अधर बैठके चाय बगरा का इतमाम, यह घर के साथ मजलिस का इस तरह हुआ करता था जी, यह जी है, अल समान म्यूजियम, शेख जायद ग्रेंड मॉस्क, यह जी, इन क्या, कोईन्स है, कोईन्स की, कम्प्लीट हिस्ट्री है, कोईन्स की बहुत बड़ी कॉलेक्शन है, यह जो गन्स, यह लोग इस्तमाल करते रहे हैं, स्वार्ड जागें जी, कि यह जी, यह जी, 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 यह में रहने बुराने पार कर नुसका है यह मैंने कैमरा उल्टा नहीं बकड़ा हुआ यह नहीं दिस्प्लेइ इस तरह किया हुआ यह खंजर है उसके साथ बेल्ट भी है कमर पर बांदू के लिए और यह जनाब बेरसा के मिल दिया यह जो अरब खावातीन जूल्री पहनती दें यह डेकुरेशन की इजी टाइम्स माशाला कर्मा लिखावा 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 इसके बार मैं कुछ ने लिखावा कि यह क्या है इंटरेसटिंगें बहुत में इन जिए बहुत परानी है इनले खजूर की जू चाल होती है उसका बनावा पेपर नहीं अब अब हम जी सेक्शन की तरफ जा रहे हैं, वहां पे जो उनकी परानी बोट्स होती थी, वह उनने दिस्प्ले कियो ही है, तो यह देखे है, यह पर्ल डाइविंग धूत है, इस बोट का नाम है, यह इसका डूसरा एंगल है, और अगली जो है वो ट्रेडिशनल रोइंग बोट कि यह आप लोगों इसके बारह में देखे है, और यह बहुत बड़ी है। यह चैकरें इसका है, यह देखे की ती छोटी पोटा है। अंदर से कैसी है, इस पर बैठके तो वह चपउं की मदद से इसको चलाया जाता था था दो यह है जी कल्चिरल हेरिटेज किस तरही किसे होता था और दूसरी साइट पर देखे कैसे मॉडरन सीटी आज का बुदा भी आप लोग देख सकते हैं बैतल सहल केते हैं जी इनको यह बड़े होते हैं साइज में और चेक करें अच्छा यह बड़ा मज़े का लगा है कि यह लोग अपना जो कल्चर है उसको नहीं चोड़ते माशाला अभी भी इनके जो मॉर्टन घर भी बान रहे हैं उसमें बच्छों का प्लेंग एरिया लाजवी वो लोग रखते हैं इंडोर प्लेयरिया मतलब लॉन में या कहीं पर यह बलकनी लॉबी टाइप है और यह जी बैडरूम वह मजलिस यह मजलिस है और वह अगला है साफ़ शायद बैडरूम के दौर पर यूश करते होंगे वहां पर बिस्तर पड़ा पी हुआ है यह संदोक है जी आजिस यह किचन यह वाश्रूम होगा यहां पर भी इन्होंने बोट्स के मॉडल रखे में है अभी तो यह दिपिक का मतलब से दिखा रहे हैं कि इस तरीके से बोट होगा है क्या पता यह पीछे पूरा एरिये पर अपनी बोट्स पेड़ी करते हो और आगे घरो यह जी द्रखत कितना पुराने लगे में है और चलेंगे बाहर की तरफ यह है जी है हैंडी क्राफ्ट्स सूख सूख यहां पर मार्किट को कहा जाता है तो यह ट्रेडिशनल मार्किट्स ऐसे होती थी पहले हम पर क्लॉक्स हो गए मैं आप सब को इसका कि कुई टूर दे देता हूँ कि यह जी क्लॉक्स है यह जी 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 बूबन कारपिट्स यह जिस पर खाड़ी यह भी खाड़ी है जी यह दागे पड़े में है यह पूरा जैसे एक शॉप होती है उसका एक मनजर है यह जी डाइगर्द और स्वार्ड़्ज है खंजर और तलवारें उसका डिस्प्लेश तरीके से होता था यह शेक साब की फोटो लगी हुई है यह एक्जिबिशन सेल अफ प्रोड़क्ट्स यह प्रोड़क्ट्स जहां पर त्यार होती थी तो पीचे वर्क्शॉप है और यह रेडी तो सेल यह रेडी तो यूज प्रोड़क्ट्स है पोट्री यहां पर मिट्टी के बने हुए बर्तन और डेकॉरेशन पीसीज यह वर्क्शॉप है जी लैदर प्रोड़क्ट्स यह डिफरेंट तरह का लैदर कस्टमर के लिए कि कौन साब को पसंद है अधिया प्रोड़क्ट्स त्यार की जाती थी इस तरीके से शॉप्स नजर आती थे इनकी कारपेंट्री इंडस्ट्री यह लकडी की प्रोड़क्ट्स विज़ा जो जाहरेंगे लिए तर्वाजा चेक करेंगे लिए तना प्यारा है और कितना नवासत्र तर्वासत्र काम हुआ गाए यह डिफरेंट मॉडल दिस्प्ले के लिए यह और यह आपका भाई हलो यह जी म्यूजियम, इस बिल्डिंग को नाम दिया हुआ है, वैसे तो सारे म्यूजियम है, इस एंट्री है यह जी अमरेटी, हवातीन का ड्रेसरप है, और यह इनके मेल्स का ड्रेसरप है यह जी अजैने के शोज, किस तरीके से भाखलते थे हैं, यह जरी है जी है, कजूजा कहते हैं जी कर प्रोड़क्ट भी यह करते हैं, यह जिलरी जो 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 झाता था था इस प्रीकेस भवातीन के हैं ने शायद मर्दों के भी नौ एडिया वाटर जागा जी यह खावतिन कंदे पर रखती हैं इसको यह बखूर बहने रहे हैं डिफरेंट तरह के हैं और इस तरफ यह देखे हैं यह इस्तरी यह काफी पॉर्टर और वाशिंग बाॉलर यह पानी जोहीरा पिने के हैं यह जी ट्रेडिशनल संदूक है लुक है अटव बाव पॵक यह जोफ है बावने हैं लोगा तरह मजए पूर्टर अधनली बावने हैं पॉर्टर यह ए प्रिश पकड़ने कभी है विसा महाना जी ये नेट है तो पर देखने के लिए औिस नुग्सेल है यह जं़िए यह कोश़त है‌गूश का सब्सक्रापरों के लिए मुषकर यह पेदी है यह कर्सक्राप्रिशा दकश्रणने कंदे, Essa देखने का एक फिश है यह केमल हादने से जी होर्स हादने से जी है यह सीट यह स्केल एंड माइयर्स यह जीकार पेंटरी के टूल्स है सो यह पानी रखने के लिए अग्रीकल से टूल्स है यह जी बड़ा प्यारा हुनों ने बैठने की जगा बनाई हुई है अर्के अलोजिकल एरिया है जी है अच्छा यह जितने भी हैं यह मॉडल्स बने हुए हैं कुछ जो इनको आर्टिफेक्ट्स यह कुछ अरिया अबाद मिले जैसे यह चार कंबाउंड बने हुए हैं उसके बारे में यह इन्फिर्मिशन है कि चार हजार साल पहले का है जो यह अल-एन वाले अलाके में उनको मिला जैसे पिछली आप में मताई इसी वीडियो में आपने देखा आप इस वीड़ास के जो इन्होंने दिर्याफ किं पुराणी लोगों की हुएं यहां के बर्क RH. बहुत अच्छे हैं चलें जी चलते हैं यहां से जी तो यह मेरे पीछे आप देख सकते हैं यह थी जी इनकी कल्चरल हेरिटेज विलीच और वह इरिया भी बहुत अच्छा है कि मैंने आपको तरह-तरह के घर दिखाए तो उमीद है आप लोग को यह व्लोग अच्छा लगा होगा अगर यहां तक आगे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करने नहां पूलिएगा इन्शालाइब अबुदाबी की जितनी में टूरियसम होगी उसको प्रमोट करने की पूरी कोशिश करता रहूंगा मैं और कर रहा हूं उमीद है आप लोग के पस इसमुलागा बादिया, आला हाफिज